दोस्तों, आज हम विनम्रता और मधुरता से बात करने की आदत के फायदे जानेंगे। दोस्तों, जीवन में विनम्रता और मधुरता से बड़े बड़े काम आसानी से किए जा सकते हैं। यह आदत आपके व्यक्तित्व को खास बना देती है, वह रिश्तों में मिठास बढ़ा देती है। यह आदत क्रोध से बचने में मदद करती है, वह सामने किसी को क्रोध आ रहा है तो उसको भी शांत करने में मदद मिलती है। इस आदत से स्वयं को खुश रखने और शांत रखने में मदद मिलती है और भीतर एक सुकून महसूस होता है, एक आनंद महसूस होता है, एक आनंद की अनुभूति होती है। हम विनम्रता से बात करते हैं तो हमारा मन मस्तिष्क भी जागरूक अवस्था में रहता है और हमारे मुख से अप्रिय बात निकलने की संभावना नहीं रहती है। कठोरता या तेज आवाज से बात करते समय अक्सर संयम भी खो जाता है और मुंह से कई बार ऐसी बात निकल जाती जिसको हम भी निकालना नहीं चाहते थे। बात करते समय छोटे बड़े का हिसाब नहीं लगाना चाहिए, बल्कि हम सभी लोगों से विनम्रता और मधुरता से ही बात करनी चाहिए, चाहे वो हमसे छोटे हो या बड़े। कभी कभी हम किसी की बात से ऐसा असहमत होते हैं और उस स्थिति में हम सामान्यतः कठोरता से बात करने लग जाते हैं, परंतु हम असहमत होते हुए भी अपनी बात मधुरता से रखनी चाहिए। इससे सामने वाले व्यक्ति पर हमारी बात को स्वीकार करने की गुंजाइश बढ़ जाती है। जो व्यक्ति विनम्रता और मधुरता से बात करते हैं, अधिकतर लोग उनकी बातों को ध्यान से सुनते हैं व मानते हैं। विनम्रता से बात करने से बात के प्रभाव के साथ साथ विनम्रता की मिठास भी काफी अच्छा प्रभाव डालती है। किसी को सहमत करने के लिए कम प्रयास करना पड़ता है। विनम्रता और मधुरता के बारे में कुछ लाइनों में हम आपको इस देते हैं। विनम्रता से कही गई बात कठोरता से कही गई विशेष बात से ज्यादा प्रभावशाली होती है। दोस्तों, ये दो लाइनें।